माहिरा के केस को समझने के लिए हमें जो है टीसीपी की साइट पे जाना पड़ेगा। अब मैंने गूगल के थ्रू टीसीपी की जो हरियाणा की साइट है उस पर मैं जा रहा हूँ। अभी देखिए टीसीपी हरियाणा, टीसीपी हरियाणा, ये देखिए टीसीपी हरियाणा को मैंने क्लिक किया और अब मैं देखता हूँ यहाँ जो सेक्टर्स के प्लान हैं वो किधर हैं। अभी मेरे लेफ्ट हैंड साइड पे आप देखेंगे सेक्टरल प्लान, इसके ऊपर मैंने क्लिक करना है, आप सबने क्लिक करना है। तो अब हमें देखना है गुरुग्राम में सभी सेक्टर्स के मैप, सभी सिटीज़ के मैप आपको यहाँ मिल जाएंगे। अब मैं गुरुग्राम के मैप पे जाता हूँ और गुरुग्राम के मैप में स्पेशली हमें देखना है क्योंकि Mahira 68 का प्रोजेक्ट जो है या M3M का प्रोजेक्ट जो है वो सेक्टर अड़सठ से पिचहत्तर में है, तो हमें सेक्टर अड़सठ को यहाँ खोलना है। तो इसके लिए हम सेक्टर 68 को मैंने क्लिक किया। अब नक्शे को मैं देखना चाह रहा हूँ, ये नक्शे को अब हम खोलेंगे अड़सठ और पिचहत्तर को। अब ये नक्शा आप सब लोगों के सामने है। ये जो मैप है ये आप देख रहे हैं क्लियर, ग्रेटर एसपीआर रोड था और जो ये रोड है, ये जो 30 मीटर का रोड है, ये सीधा M3M को जा रहा है और यहाँ भी जो है विवाद के कारण ये सड़क नहीं बन पा रही है। और अब हम 24 मीटर की जो सड़क को देखेंगे, ये दोनों सड़कें जो हैं ये M3M की तरफ भी जाती हैं और माहिरा की तरफ भी जाती हैं। ये क्यों, क्योंकि ये गवर्नमेंट के द्वारा अप्रूव्ड मैप है तो लोग इसके जाल में फंस जाते हैं, क्योंकि ये जो अड़सठ और पिचहत्तर का जो मैप है ये गवर्नमेंट के द्वारा अप्रूवल दिया हुआ है। साथ में पुलिस थाना आप देख रहे हैं और साथ में ये आप ये देख रहे हैं लैंड जो है वो पावर हाउस की है। और यहाँ खसरा नंबर एक सौ इक्यावन, एक सौ पचास, एक सौ अड़तीस ये माहिरा का लैंड है और बीच में ये सेक्टर रोड जो है 24 मीटर की सड़क इसमें जा रही है। अब हमें क्लियर इसको देखना है। 24 मीटर की ये सड़क है, ये गवर्नमेंट के द्वारा अप्रूव्ड मैप है, फरवरी 2018 में ये अप्रूव किया हुआ मैप है। तो इसमें बायर की गलती कहाँ है? अब चीफ मिनिस्टर साहब को तुरंत इसमें हस्तक्षेप करना चाहिए और दखल देना चाहिए और बायर्स जिसमें हज़ारों बायर्स हैं उसके इंटरेस्ट को देखना चाहिए और कंस्ट्रक्शन वहाँ शुरू करवानी चाहिए। धन्यवाद।